वीर छदाल हमा कावर में जब लाखन उदल बंदी बन जाते हैं आलहा शारे दिन युद्ध करते रहे लेकिन वीजय श्री आलहा ने जब वरड नहीं की तो आहा दोस्तों आलहा की आखों में आशु छलक बड़े और हुआ क्या आरे याही की आलहा तमुग पूणे उनको शोशु नमबर डौजाई और याजू लडाई की गती देखे नाहीं बीजय होती दिखलाई अरोत सकारे मोय धियारे पहुशे जहार खंड में जाए और देवी शार दाकी मथिया में दिन्ती करन लगे हर शाई और मात भगावती कियो रूठी है मोय उदल सेत ओ छुडाई और जीती लड़ाई या जोनाई पाही मेरो जियत अमर न होई जाई और तब ये आवा मोलन लागी सुनियो मंडली के अवतार और यासा तुम्हारी पूरी हुल्ये मलिखे ब्रहप्रीले उपलबाई और यावे मलहारो सिर सावालो नामी बच्छराज को लागी और शकमी आवे प्यम्माथा कुर्पन ये घूमे घूमे तलवारे पेड़ी शार्दा ने आला से कहा कि जब तक मलखान और परमाल के पुत्र ब्रह्मानंद नहीं आएंगे तब तक भी गेश्री बर्ग नहीं करेगी आल लोगों का जब हो गया आई कियाल हत्ता पुरू पूरे उनका सोशून परनों जाई कागज लेकिं कल दीवालों आलहा पाती ने खी बनाई स्वस्ते सिरी सरना मालिखे की और मलिखे पोरा मन्जवाल मंगल कुशल लिखी आगे जले लिखी दो सुब संबाद यकार लाखन को प्याहन कमरूगल हरे देश राज मेरा गर घटियाई को मसाईने ताहक दारे मिलन दुभार चियत चाहा उदल भाया मलिखे पाधिया बतल बार पाती लेके धामन चल धाओं मो दर बार मलहारे राज अर पाती पाधिया जाओं मल खेने सु रखी गई गगल पेचाहाई उचो जहरानी चो परिगो लच गई उच्छ बना भर ख्याहाई आर गज मोतिन के आज महलल मैं पहुचो सिरसा को शर्दार देखे उदासी ये मुख पर खासी गजमा कहन लगी समय केसी उदासी तेरा चहरा पेद ना हर शिरसा के मल खानी तम कहें मलारो शिरसा कारो प्यारो बच्छ राद्य को लानी जब आला बाला पत्र मल खान को मिला है चहरा सुस्त पर गया तो महारानी गज मोतिन अने मल खान से कहा कर पिया कारेड क्या है ओदासी के चिन नजतियों आ रहे है तो मल खान बुगला है प्यर्थद सोच करो गज मोतिनी धुख की बात नहें ये कोई लाखन को ब्याहन कमर गए आला उदल बंदु ही जोई लाखन उदल कैद भे तब आला न पत्र पठाओं सोई मानी न एक कही तब तो अव आला मुला बत का एकुमोई पीरन सुनिने इतनी बात हाई तब गज मा पोई पीरन सुनिके इतनी बात हाई तब गज मा पोली है गज मा पोली है आई तब गज मा पोली है पीरन सुनिके इतनी बात हाई तब गज मा पोली है आई आई